नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। कल उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक नोटिस जारी किया था जिसमें दो परीक्षाओं के स्थगित होने की सूचना दी गई थी। उसके बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था। यहाँ पर लिखा है एपीओ मेंस 2018 सहायक अभियंता भर्ती परीक्षा स्थगित। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मई और जून में प्रस्तावित दो बड़ी भर्ती परीक्षाएँ स्थगित कर दी हैं और दोनों परीक्षाएँ लॉकडाउन के मद्देनजर स्थगित की गई हैं। इनमें एपीओ मेंस 2018 और सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2020 शामिल है और इस बाबत आयोग के सचिव जगदीश ने आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। सचिव के मुताबिक परीक्षा की नई तिथियाँ परिस्थितियों को देखते हुए बाद में जारी की जाएँगी। सहायक अभियोजन अधिकारी एपीओ 2019 की मुख्य परीक्षा 16 मई, तो ये दो परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई हैं और फिलहाल जो भी परीक्षाएँ जून में हैं वो भी स्थगित होंगी। हालाँकि लोक सेवा आयोग ने ऐसी कोई सूचना नहीं दी है अभी और विद्यार्थियों की मांग है कि लोक सेवा आयोग पीसीएस प्री व अन्य परीक्षाओं के बारे में भी स्पष्टीकरण दे। और जो भी परीक्षाएँ स्थगित हुई हैं, चाहे वो सहायक अभियोजन अधिकारी हो या सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2020 हो या कंप्यूटर सहायक परीक्षा हो या खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा हो और या पीसीएस मेंस की परीक्षा हो, ये जितनी भी परीक्षाएँ स्थगित हुई हैं इसके बारे में ऐसी चर्चा है और सूचना प्राप्त हुई है कि जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा उसके बाद में आयोग इन परीक्षाओं के बारे में निर्णय लेगा और इसके बारे में एक संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी करेगा। पहले ये योजना थी कि अगर लॉकडाउन समाप्त होता है, स्थितियाँ ठीक होती हैं तो तीन मई के बाद में इसका जो संशोधित परीक्षा कैलेंडर वो जारी किया जा सकता है, लेकिन लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया, स्थितियाँ और गंभीर हो गई, इसकी वजह से परीक्षा कैलेंडर अभी जारी नहीं किया गया। और अभी हाल ही में प्रभात कुमार का एक इंटरव्यू भी आया था जब उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश में परीक्षा तब तक आयोजित नहीं की जाएँगी जब तक विद्यालयों की सुविधा नहीं हो जाएगी, यानी कि विद्यालय खुल नहीं जाएँगे, ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था नहीं हो जाएगी और किसी भी जिले में लॉकडाउन नहीं हट जाएगा, तब तक कोई भी परीक्षा उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयोग की नहीं होगी। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है SSC की। लिखा लॉकडाउन बदलेगा SSC परीक्षा का वार्षिक कैलेंडर और कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि लॉकडाउन के बाद वार्षिक कैलेंडर में संशोधन किया जाएगा। आयोग ने कहा है कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल परीक्षा 2019 टीयर वन जूनियर इंजीनियर 2019 की पहले प्रश्न पत्र स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और डी 2018 सीजीएल 2018 का स्किल टेस्ट और अन्य परीक्षाओं के नए कार्यक्रम लॉकडाउन हटने के बाद जारी किया जाएगा। अपर सचिव एस लाथा की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए परीक्षा की नई तिथि कम से कम एक महीने पहले घोषित की जाएगी। साथ ही लंबित परिणाम भी लॉकडाउन हटने के बाद जारी किया जाएगा। बताया जा रहा है कि लॉकडाउन के कारण मूल्यांकन का काम पूरा नहीं हो सका है, इस कारण परिणाम की घोषणा में देरी हुई है। आयोग 18 मई को अपनी अगली बैठक की स्थिति की समीक्षा करने के बाद में निर्णय लेगा। कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, चाहे वो देश हो चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, और इसी तरीके से परीक्षाओं के जो स्थगन की सूचना है वो लगातार मिलती जा रही है। सभी आयोगों की जो भी परीक्षाएँ थी वो सभी स्थगित हो रही हैं। उसी क्रम में कल एक और भारत की सबसे महत्वपूर्ण परीक्षा स्थगित कर दी गई है, यूपीएससी प्री 2020, जिसे सामान्यतः लोग आईएएस प्री कहते हैं। संघ लोक सेवा आयोग ने 31 मई को होने वाली सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा स्थगित कर दी है। आयोग ने यह फैसला सोमवार को हुई बैठक में देशव्यापी लॉकडाउन के दूसरे चरण की के बाद परिस्थितियों के आकलन के चलते दिया। यूपीएससी ने एक बयान में कहा कि लॉकडाउन बढ़ाए जाने का संज्ञान लेते हुए आयोग ने निर्णय लिया कि अभी भी परीक्षा होना संभव नहीं है। आयोग पहले ही भारतीय वन सेवा परीक्षा को स्थगित कर चुका है। आयोग ने कहा कि वह 20 मई को हालात की फिर समीक्षा करेगा और इसके बाद में नई तिथियों के बारे में यूपीएससी की वेबसाइट पर जानकारी दे दी जाएगी। जो परीक्षाएँ स्थगित हुई हैं उस पर 20 मई के बाद ही निर्णय लिया जाएगा। इसके बाद में एक और सूचना लिखा है, ओबीसी एसटी को भी मिलेगी कोचिंग की सुविधा। अभी हाल ही में एक नोटिस आई थी जिसमें यह जानकारी दी गई थी कि उत्तर प्रदेश के वे विद्यार्थी जो पीसीएस की प्री परीक्षा निकाल लेते हैं उनको मुख्य परीक्षा के लिए दिल्ली की जो उत्कृष्ट कोचिंग संस्थान है वहां पर निःशुल्क कोचिंग की व्यवस्था की जाएगी, उनकी सहायता किया जाएगा। उसके लिए 50-50 लाख रुपए का आवंटन भी किया गया था, लेकिन उसमें एक विवाद हो गया था जिसमें लिखा हुआ था कि केवल सामान्य वर्ग और अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों को ही यह सुविधा मिलेगी। उसके बारे में शासन ने एक सफाई दी है और जो ओबीसी के जो छात्र थे उन्होंने इसका विरोध किया था कि आखिरकार ओबीसी को बाहर क्यों किया गया है। बताया यह गया कि यह शासनादेश अभी के नहीं है, सन 2008 का है और अब ओबीसी और एसटी को भी इसमें शामिल कर दिया गया है। पुरानी परंपरा थी, पुरानी सरकार थी और ये जो योजना थी ये बहुत पुरानी थी, लगभग 10 साल पहले की योजना थी। और इसमें लिखा है, समाज कल्याण विभाग द्वारा आईएएस, पीसीएस जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए कोचिंग की सुविधा अब अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति वर्ग के युवाओं को भी मिलेगी। सोमवार को समाज कल्याण विभाग के विशेष सचिव धीरज कुमार की ओर से इस बाबत आदेश जारी किया गया। दिल्ली स्थित उत्कृष्ट कोर्ट के कोचिंग केंद्रों के जरिए आईएएस, पीसीएस की मुख्य परीक्षा के पहले प्रशिक्षण योजना का लाभ विगत 13 मार्च 2008 के एक शासनादेश के जरिए अनुसूचित जाति और सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को प्रदान किया जाता रहा है। तो फ़िलहाल अब इसमें संशोधन कर दिया गया है। जो ये 2008 का शासन आदेश था, अब इसमें ओबीसी और अनुसूचित जनजाति वर्ग को भी शामिल कर दिया गया है। आज के समाचार पत्रों में अगली सूचना है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की लिखा एक जुलाई से यूजी और 16 से पीजी की परीक्षाएँ होंगी। नीचे लिखा इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं इससे संबद्ध डिग्री कॉलेजों में स्नातक की वार्षिक परीक्षा एक जुलाई तो परास्नातक समेत अन्य पाठ्यक्रमों की सेमेस्टर परीक्षा 16 जुलाई से शुरू होंगी। कुलपति प्रोफेसर आर आर तिवारी की अध्यक्षता में परीक्षा समिति की सोमवार को हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया। तीन शिफ्टों में सात दिनों तक होंगी परीक्षाएँ। परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर रमेंद्र कुमार सिंह ने बताया कि कम अवधि में परीक्षाएँ समाप्त कर कापियों का मूल्यांकन करा करके परिणाम घोषित कर दिया जाए। और जो चर्चा थी कि परीक्षा का जो प्रारूप है उसको बदल दिया जाएगा, तो उसमें लिखा हुआ कि स्नातक में नहीं बदलेगा प्रश्न पत्र का प्रारूप। यूजीसी ने कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर जो गाइडलाइन जारी की है उसमें पेपर के प्रारूप में बदलाव का सुझाव भी दिया गया है, लेकिन इलाहाबाद विश्वविद्यालय और कॉलेजों की स्नातक की वार्षिक परीक्षा में ऐसा नहीं हो सकेगा, क्योंकि लॉकडाउन के पूर्व परीक्षा पुराने पैटर्न के आधार पर हो चुकी हैं और बीच में पैटर्न नहीं बदला जा सकता है। परास्नातक सहित अन्य पाठ्यक्रमों की सेमेस्टर के प्रारूप में बदलाव हो सकता है, अंतिम निर्णय अभी तक नहीं हो सका है। यहाँ पर एक सूचना और है, लिखा है ऑनलाइन पीएचडी वाइवा को मंजूरी। परीक्षा समिति ने पीएचडी और एमफिल का वाइवा ऑनलाइन कराने की मंजूरी दे दी है। हालाँकि इसे अनिवार्य नहीं किया गया है। तय हुआ है कि जो विभाग ऑनलाइन वाइवा कराने में सक्षम है, वे इसके लिए यूजीसी की गाइडलाइन का पालन करते हुए ऑनलाइन वाइवा करा सकते हैं। अगली सूचना है यूपी बोर्ड की कापियों के मूल्यांकन की। ऐसे जिलों में मूल्यांकन नहीं होगा जो रेड जोन में आते हैं और फ़िलहाल केवल और केवल ग्रीन जोन के जो ज़िले हैं, जैसे हमीरपुर, फतेहपुर इत्यादि, वहीं पर मूल्यांकन कार्य होगा। देखिए यहाँ पर लिखा कि मेरठ शहर के पाँच केंद्रों पर मंगलवार से शुरू होने वाला यूपी बोर्ड का मूल्यांकन कार्य स्थगित कर दिया गया। मेरठ के रेड जोन में होने के कारण शासन ने यह फैसला लिया है। जिला विद्यालय निरीक्षक ने इसकी पुष्टि की है। यूपी बोर्ड में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पाँच मई से शुरू होकर के 25 मई तक पूरा करने की योजना थी। मेरठ में छह लाख से ज़्यादा कापियाँ जांची जानी थी। पहले कापियाँ जांचने का आदेश जारी कर दिया गया, लेकिन सोमवार शाम शासन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके सभी जिलों की जानकारी ली। तब तय हुआ कि मेरठ में मूल्यांकन अगले आदेश तक स्थगित किया जाता है। माध्यमिक वित्तविहीन शिक्षक महासभा पहले ही मूल्यांकन का विरोध कर रही थी। तो मूल्यांकन तो होगा आज से, मगर ऐसे जिलों में होगा जो ग्रीन जोन में आते हैं। SSC के बारे में भी सूचना, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, लिखा है प्रतिबंध हटने के बाद ही होंगी परीक्षा। जो परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई हैं वो लॉकडाउन जैसे ही समाप्त हो जाएगा, उसके बाद इन तिथियों की घोषणा की जाएगी। एक और सूचना है, लिखा डीएलएड का ऑनलाइन प्रशिक्षण शुरू करने के आदेश। लॉकडाउन के मद्देनजर डीएलएड प्रशिक्षण ऑनलाइन देने के आदेश सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने दिए हैं। सभी जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान के प्राचार्यों को सोमवार को भेजे पत्र में सचिव ने दो दिन दो दिन प्रतिदिन की रिपोर्ट देने को कहा है। लॉकडाउन के कारण डीएलएड प्रशिक्षण विकसित नहीं, डीएलएड प्रशिक्षण नियमित नहीं हो पा रहा है। अंत में सूचना है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की।
विद्यार्थियों ने ईमेल किया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के चेयरमैन को और उनसे मांग की है कि अब एलटी ग्रेड के शेष दो विषयों का जो परिणाम है हिंदी और सामाजिक विज्ञान का, उसके लिए एक मीटिंग करें और तत्काल इसका परिणाम जारी कर दें। यहाँ पर देखिए लिखा है जो प्रतियोगी मोर्चा है, एलटी मोर्चा है और उसके संयोजक हैं विकी खान। उन्होंने ये पत्र लिखा है, ईमेल किया है चेयरमैन को। ये देखिए चेयरमैन ऑफिस यूपीपीएससी। महोदय, आपको अवगत कराना है कि लोक सेवा आयोग द्वारा अभी तक एलटीजीआईसी हिंदी और सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है, जिससे हिंदी और सामाजिक विज्ञान के प्रतियोगी छात्र भाई बहनों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। अतः आपसे आग्रह है कि हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट को त्वरित घोषित किया जाए, क्योंकि वर्तमान समय में लोक सेवा आयोग के पास इन विषयों के रिजल्ट को घोषित करने के अलावा कोई भी कार्य नहीं बचा है। आप आयोग के सदस्यों की एक अर्जेंट मीटिंग बुला करके एलटी हिंदी और जीआईसी सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट को लेकर के एक निर्णय कर सकते हैं, जिससे कि उत्तर प्रदेश के तमाम नौजवान बेरोजगार प्रतियोगी छात्रों के जीवन में प्रभात का उदय हो। वहीं पर तेरह विषयों के चयनित प्रतियोगी छात्र भाई एवं बहनों का सवाल है, जिनमें नौ विषयों की फाइलें लोक सेवा आयोग द्वारा शिक्षा निदेशालय को भेजी जा चुकी हैं, लेकिन बची हुई चार विषयों की फाइलें, जिनमें संस्कृत, गणित, जीव विज्ञान, अंग्रेजी की फाइलों को शिक्षा निदेशालय अतिशीघ्र भेजने की आवश्यकता है। और कुल मिलाकर के इस समय चूँकि लॉकडाउन है और जो चेयरमैन है वो किसी से मिल नहीं रहे हैं, विद्यार्थी हैं वो प्रत्यक्ष रूप से धरना प्रदर्शन आंदोलन कर नहीं रहे हैं, इसीलिए विद्यार्थी दूसरे माध्यमों से यानी कि ईमेल करके और ट्विटर के माध्यम से अपनी मांग रख रहे हैं। इसके बाद में एक और सूचना है, एक जून से होने वाली इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की सभी परीक्षाएं कोरोना वायरस महामारी के कारण स्थगित कर दी गई हैं। लॉकडाउन के कारण परीक्षाएं स्थगित करनी पड़ी। यह जानकारी IGNOU के वीसी नागेश्वर राव ने दी। उन्होंने नई तारीखों की घोषणा लॉकडाउन खुलने के बाद समीक्षा के बाद ही की जाएगी, ये बताया। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपके काम का हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन मित्रों ने target with P S Parihar app को अभी तक डाउनलोड ना किया हो तो डाउनलोड कर लें। टेस्ट सीरीज, पुराने प्रश्न पत्र, सॉल्व पेपर, सब कुछ उस ऐप पर अपलोड कर दिए गए हैं। एक बार जाकर के अवश्य देखें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।